आज हम गेस्टों डिस्टाइनल डिसॉडर्स के बारे में पढ़ेंगे यह एडल्ट हेल्थ नर्सिंग का पहला चप्टर है जो के जनरिक बीएसन समिस्टर 3 में हम पढ़ते हैं ठीक है और यह एक बहुत ही लंबी पिपिटी है बहुत ही बड़ा चप्टर है अबाउट 300 के गेस्टों का बनते हैं तो आफिर देख़ा है अबच्टिव सब्सक्राइव तर तकम अबच्टों सब्सक्राइन प्यैंगे और बच्टी घंते होँआ हूंको अफ् Hilfже क्टीव कुस्टисьल सब्सक्राइट 6 अबजय करें नेच्टथम सब्सक्राइदि- सब्सक्राइए है मतलब टोडल जियो जी आईटी है हमारा उसकी तोड़ी बहुत इनाटमी पढ़ेंगे इसमें तो पूरी इनाटमी नहीं है क्योंकि इनाटमी आपको आलेडी पता है और उस पे मैं आलेडी दो तीन वीडियो रिकार्ड कर भी चुका हूं ठीक है तो अगर आपने वो नहीं देखी तो देख ले इसमें भी हम कोशिश करेंगे कि वह मैं आपको सारी चीजे बता दू किसमें क्या-क्या अरगंज आते हैं पिर जो है जो मुटलिब किसम की बिमारिया है उनके कौजिज पैटाफिजियॉलूजी और मुक्तलिप किसम की चीजे है ठीक है अचा पिर उन का nursing process के उनको हम manage कैसे कर सकते हैं as a nurse हमारी क्या responsibility बनती है और पिर जो assessment और मुखतलब किसम की चीज़े होती हैं उसके treatment तक हमने उनको पढ़ना है अचा इसके अलावा diseases में हम mouth और isophagus के diseases पढ़ेंगे stomach के diseases पढ़ेंगे large intestine small intestine के diseases पढ़ेंगे ठीक है अचा इसके अलावा hepatobiliary यानि liver और gal bladder वगरा के जो diseases है वो भी पढ़ेंगे और बहुत सारे जितने भी हमारे body में तक्रीबान बहुत body का बहुत सारा area इस से इस chapter में से आपका इन्शालला cover हो जाएगा ठीक है अचा जी so let's get started with the anatomy and physiology ठीक है आपको अलड़ी पता है इसके बारे में मैं सिर्फ आपको रिविव दूँगा इनॉट में फिजियालोजी आफ जी आईटी जो है वो हमारा यह है कि आपको पता है कि जो हमारा intestinal track है मतलब mouth से लेके इस तरह नीचे जाके इस तरह नीचे जाके इजो फेगस टमक intestine और large intestine और एनस तक ठीक है यह जो है टोटल 23 तो 26 फूट बनते हैं ठीक है फूट हम नाफते हैं ना वही ठीक है या अगर आप इसको मीटर में convert करेंगे तो 7 मीटर से लेके 7.9 या 8 मीटर तक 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 रिबन ये बनता है एक बहुत बड़ा ट्यूब है तक रिबन 8 मीटर का मतलब बाडी से निकाल के आप इस तरह बिल्कुल सीधा करोगे ना इसको तो 8 मीटर सेवन पॉइट नाइन या 7-8 मीटर के बीच में ब पॉइंट है जहां पर वो खतम होता है ractum annus यह जो argans यह आप इसको एलिमेंटरी किनाल के किसकते हैं पूरे चीमब है ना पूरा इसको हम एलिमेंटरी किनाल कहते हैं कुछ ऐसे अरकन होते हैं जो होते हैं टीक है उसमें कि भो okay I can summer a । कि किसिम में भी काम करते हैं उस यसे है दालते है इसमें आपको डायघ्सिटिव सिस्टम का डाइग्राम बताः गया है और इसमें सारे örगंज के नाम है यू कें सी और फ्रूम चीरिक के नाल इसके अंदर आपको एक mucos membrane नजर आएगी, ठीक है, mucos membrane line cavity, cavity हम कहते हैं किसी भी खाली जगे को, जिसे हमारा stomach है, mouth है, ठीक है, बाड़ी में कोई भी आपको खाली जगे मिलती है, ठीक है, उसको हम cavity गएते हैं, अब ये जो हमारी मतलब जो हमारा मू है, mouth है, ठीक है, इसके हाट पैलेट होता है, जो उपर anterior roof बनाता है, उपर की तरफ का जो रूफ है, ठीक है, और एक soft पैलेट होता है, जो की नीचे की तरफ का, जो फर्ष बनाता है, mouth का, ठीक है, जिस पे हमारा, हमारी जबान पड़ी वी है, और saliva रिकलेंट्स वापे मुजूद है, तो उपर का जो च्छत बनाते हैं, that is hard पैलेट और नीचे का जो है, वो है soft पैलेट, ठीक है, आपको feel भी होगा, उपर hard feel होगा, नीचे soft feel होगा, ठीक है, इसके अलावा उसमें tongue है, जबान आती है, ठीक है, lingual frenulum हमारी जबान के नीचे एक बिलकुल बारीक सी layer होती है, जो जबान को नीचे के फर्ष के साथ, मतलब mouth के फर्ष के साथ connect करती है, ठीक है, आप जबान को तोड़ से उपर करके देखेंगे, आपको एक बारीक सी layer नज़र आईगी, उसको हम lingual frenulum कहते हैं, ठीक है, और tonsil होते है, tonsil बिलकुल जो हमारा neck होता है, ठीक है, neck के बिलकुल starting में आपक इस तरह का जोड़ा नज़र आएगा, उसको lymphatic tissue कहते हैं, जो कि आपको वहाँ पर मिलेंगे, ठीक है, या पे लटाइन tonsils भी कहते हैं, आचा जी, दूसरा है mouth, mouth, sorry, pharynx, ठीक है, pharynx जो है, वो mouth के बाद आता है, और food जब हम खाते हैं, जब खाना काते हैं, तो वो इसी त और लेरिंगो pharynx जो pharynx का आखरी हिसा है, जिसके साथ लेरिंग्स अटेच है, लेरिंग्स आपको बदे है, जहां से वाइस बॉक्स हम कहते हैं, जहां से आवाज निकलती है, तो ये pharynx, ठीक है, और pharynx जो है, वो mouth का posterior हिसा है, मतलब पीछे वाला हिसा है, ठीक है, और लेरिंगो pharynx जो है, वो बिलकुल आखर वाला जहां से एजोफेगस टार्ट होता है, और लेरिंग्स होता है, ठीक है, उसको हम वो कहते हैं, लेरिंगो pharynx कहते हैं, बोथ और विच और पानी खाना और हवा तीनों पास होते हैं, ये इसके बाद जाके पानी ने और हवा जो फूड है, उन्होंने अलग-अलग होना है, बखिर फूड और फ्ल्यूट तो एकी रास्ते जाते हैं, लेकिन हवा जो है, वो ट्रेकिया में जाती है, तो पिर वो रास्ते उनके अलग-अलग हो जाते हैं, अच्छा, इसके अलावा आता है, नेक्स्ट अर्गन स्टमक के बीच, मतलब स्टमक के पहले जो है, वो डाइफराम आता है, तो डाइफराम के बीच में से गुजर के स्टमक में एंटर होता है, ठीक है, अच्छा, इसकी जो साइज है, वो तक्रीबन 25 सिंटी मीटर है, यानि 10 इंचिस बनते हैं, और ये एक पैसेज़ वे का का करता है, पैसेज़ वे मतलब एक रास्ते का अगाम करता है, जिससे फूड जो है, वो माउट से स्टमक तक जाता है, तो स्टमक और माउट के बीच में ये क्या करता है, एक रास्ता बनाता है, इसके अंदर ना फूड पैरिस्टाल्सिस मॉवमेंट के जरिये जाता है, पैर से लेके यह आप कह सकते हो के इलेमेंटरी किनाल का जो स्ट्रक्चर है वह एजो फेगस से लेके पूरे लार्ज अंटस्टाइन और मतलब रेक्टम तक फूर लेर्स से बनी हुई है ठीक है मतलब इनके दीवारे आप देखेंगे इसमें आपको चार लेर्स मिलेंगी जिसके नाम है मियुकोजा, सब मियुकोजा, मसकुलरिस, एक्स्टरना और सिरोसा ठीक है ये चार जो है वो क्या है लेर्स है अचा इसमें जो सबसे अंदर की तरफ जो लेर है उसको हम कहते है मियुकोजा ठीक है एनर्मोस्ट लेर होता है और सारे के सारे अर्गंस जो जी आईटी के हैं उनके सब, सब के isनर्मॉस लेयर जो है वो यही म्यूकोजा किला आ है, ठीक है? इस में कुछ epithelium होते हैं, epithelium कुछ सेल्स होते हैं आर्गंस को बनाने में हielp करते हैं, एक पितीलियल सेल आपने पढ़ा होगा, कुछ तेक उसके अंदर connective प्रोप्रिया, गलेट, ठीक है, और मिउकोजा, सब मिउकोजा, ये अलफाज आपको इसलिए याद रखने चाहिए, क्योंकि पेपर में अक्सर ये ही ले आते हैं, ठीक है, तो ये आपको याद रखने हैं, अच्छा, कुछ जो है, वो स्मूथ मसल लेर भी होते हैं, क्योंकि उसने लेर बनानी होती है, तो जो पहली लेर है, जो इनरमोस्ट लेर है, मिउकोजा, वो इन सारे चीज़ों से बनी होती है, दूसरी लेर है, सब मिउकोजा, सब मिउकोजा जो है, वो मिउकोजा के बिलकुल उपर मुझूद होती है, ठीक है, और ये जो है, सॉफ्ट कनेक में काम करते हैं ठीक है openness은 आपने पढ़ा होगा semester one में या semester to में पढ़ा होगा ठीक है तो ये उसी चीज के जो है वो चोटे चोटे दाने type होते हैं जिसका हम lymph nodes कहते हैं तो वो सिब्षक्ष बॉक्षा में पढ़े होते हैं statut one is muscularis external but muscular externa जो हैJohn है ये muscular layer रहे जिससे के नाम से पता चलता है इसके अंदर आपको दो किसम के मसल्स मिलेंगे एक को हम कहते हैं सर्कुलर मसल्स और एक को हम कहते हैं लॉंगिचूडिनल मसल्स ठीक है सर्कुलर मसल्स जिससे के नाम से पता चलता है ये सर्कल टाइप होते हैं और लॉंगिचूडिनल मसल यह बिलकुल लंबे-विसे धागे होते हैं मस्ले के ठीक है तो जो già मस्कुलर्ड इस externa है यह आपको दो किसम के मस्ल्स से बनी हुई मिलेगी ठीक है यह वाली लेर इसमें आपको दो किसम के मस्ल्स मेलेंगे circular muscles और longitudinal muscles और यह ज्यादातर movement में help करते हैं पर इसमें help करते हैं अच्छा नेक्सट वन एस सिरोसा जो है वो आउटर मोस्त लेर है और इसमें सिर्फ जो है वो फलीड लाइक स्ट्रक्चर उसमें मुझूद होते हैं पानी के जैसा ठीक है ताकि ऐसे सेल्ज होते हैं उसके अंदर जो प विजरल पेरिटूनियम का जो लेर है वो यह बनाता है ठीक है अच्छा जी नेक्स्ट वन जो इसमें चीज़े होती है वो है एंट्रेंजिक नर्फ नर्फ फ्लेक्जिज यह जो है जैसे कि इसमें लिकाव है इलिमेंटरी के नालवाल कंटेंट टू इंपॉर्टेंट जाता है या वहां से वीसी भी नॉर्मल जो सिगनल आते जाते रहते हैं वो इन नर्फ फ्लेक्सिす के जरीए जाते हैं ठीक है तो दो किसम के उसमें होते हैं एक होता है सब मेफ नर्फ लेक्ज जो है यह bus जिजभा तर एंटस्टाइन्थ में मुझूद होते है और यह जो ह काम करते हैं जो हमारे कंटी काम नियु बाधू में हो रहे होते हैं नियु विरांज और को मुव कराये जब चाहए तो इसको स्टॉप करrdाई ऐसा तो नहीं होता वो हमारी मर्ज़े के खिलाफ होती है मतलब विद आउट और कंट्रोल होता है सब कुछ ठीक है तो इसलिए वो आटोनामिक नर्वेस सिस्टम का हिस्सा होता है और इस पेशिली इनका काम मॉबैलिटी में ज्यादा होता है कि जो इंटस्टाइन है या पर जो ट्यूब है उसको मॉबाइल बनाए मॉबाइल का मतलब होता है कि उसमें मूवमेंट पैदा करें ठीक है अच्छे जी इसके बाद स्टमक एंटस्टाइन और वगेरा वह सारी चीज़े आती है लेकिन वह तो आपको उसके नाम पता है तो उसमें नौट में इतनी यह था क्योंकि स्टमक के अंदर जो है वो क्या कहते हैं इंजाइम्स और एच्सील और पैपसीन वगरा होते हैं लेकिन यह चैप्टर ज्यादे तर बीमारियों को फोकस करता है तो आई तिंग वह पिर डाइजिस्टिव सिस्टम के उपर ज्यादा फोकस हो जाएगा इसलि की ने इसलिया औजिस्टिव के रिक्टार के भी जो करना इसे लचा फोका हमने पड़े के खाल दर एक्टरियों के भी अलिया स्टिSean के लगर्ट सरकER हो जिसमें सबसे पहला दिसौर्ड़ है स्टूमा ता FC कई स्टॉमा का मतलब है माउध और टाइस टाइट टस जो भी आता है टी किसी भी वर्ड के अछे में आता है उसका मतलब भूर एंधरेंशन जिससे हमें पताइब है कि स्टॉमाटाइट जो है वो inflammation या infection of mouth है ठीक है अब यह mouth में किसी भी जगा हो सकता है जिसे कि जो membrane है वहाँ पे हो सकता है gums में हो सकता है palate जो उपर नीचे होते हैं उसमें हो सकता है टंग पे हो सकता है ठीक है और इसके कुछ types होते है मतलब stromatitis के बहुत सारे types होते हैं जिसमें affectus आता है hyrpetic stromatitis आता है, candidiasis, gengivitis, periodonitis ठीक है और angular stromatitis बहुत सारे हैं जो के हम आई केक आगे पढ़ेंगे अच्छा, इसमें सबसे पहले एrfetis या canker source भी हम कहते हैं एrfetis जो है आपको गोल यानि ओवल शेप अंड़े की तरह नज़र आएगा या बिलकुल गोल नज़र आएगा जिसके जो borders होंगे, ठीक है, मतलब जहां पर वो चल का सा बना हुआ है, ठीक है, या पिर जो जखम है उसके borders आपको red color के नज़र आएगे, इस picture में आप देख सकते है और बिलकुल बीच में वो आपको तोड़ा सा white या yellow color का नज़र आएगा ठीक है, जो मैं आपको point बता रहा हूँ ने, important याद रखने, पेपर में अक्सर यही पूचा जाते है कि अर्फेतिस आप कैसे बेजा रहेंगे, कि अर्फेतिस क्या है अर्फेतिस के जो borders होंगे, मतलब जो जखम या चिल का बना होगा, ठीक है उसके borders आपको red color के नज़र आएंगे, और बीच में वो आपको white या yellow color के नज़र आएगा इसको हम canker source भी कहते है, या पिर अर्फेतिस जो medical term है, ठीक है अच्छा location जो है, मतलब कहां कहां, चीक्स पे, अंदर की तरफ हो सकता है, ठीक है या पिर tongue पे भी हो सकता है, या पिर lips के उपर भी हो सकता है, ठीक है अच्छा, ये एक से दो हफ़तों के अंदर खुद बहुत जो है, वो सही हो जाता है और इसके दाग दबे रहते नहीं है, अक्सर ऐसे जखम होते हैं, जब वो ठीक हो जाते हैं भी उनका, उनके वो दाग दबे रह जाते हैं, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता, ठीक है अच्छा, कभी कभी ये जो है वो, मतलब जब इर्रिगॉलर होते हैं, या बहुत ज्यादा खराब हो जाते हैं तो छे से साथ वो भी लगते हैं, हफते लगते हैं, ठीक है किस वज़े से हो सकता है कभी बंदा इमोशनयलि डिप्रेस्ट हो तरपेशन की वज़े से हो सकता है, इमोशनलि, मेंटिलि, हर्मून्जards चैंज़्ज करते रहते हैं उसकी वज़े से, कोई चोटा मोड़ा जखम हो गया, कोई मसला हो गया, ठीक है allergy की वज़े से भी हो सकता है या पिर कोई acidic चीजे कहाई बहुत ज़्यादा तुर्श काने कहाई acidic या पिर जो है वो diet deficiency है कि diet में किसी चीज़ की कमी है ठीक है तो उसकी वज़े से भी ये हो सकता है अर्फेतिस ठीक है दूसरा जो है वो है herpetic stomatitis herpetic stomatitis जो है वो cold source भी कहते है या fever blaster भी कहते है यह ज़्यादा तर जो है वो fluid felt source होते हैं मतलब दाने चोटे चोटे से होते हैं और इसमें इसका अंदर पानी होता है और around the lips जो है वो ये बनते हैं तक्रीबाद साथ से दस दिन के अंदर ये बहुत सही हो जाते हैं इसके sign symptom जो है वो आपको दाने से मिलेंगे और वो बिलकुल painful होंगे बहुत ज़्यादे दर्द वाले होंगे ठीक है लेकिन कभी कभी इसके साथ आपको ऐसा लगेगे कि आपको नजला जुकाम वगेरा हो गया है तो नजला जुकाम से भी ये चीज़े हो सकती है अचा काजिबल काजिस क्या है opportunistic infections ठीक है opportunistic infection का मतलब ये होता है कि बैक्टिरिया वगेरा अल्रडी मुझूद होता है लकिन जब उनको मुका मिलता है ठीक है तो वो infection cause करते है तो मतलब बैक्टिरिया की वज़े से हो सकता है वाइरस की वज़े से हो सकता है या immunosuppression patients कुछ patients ऐसे होते हैं जिनका immune system बहुत ज़्यादा weak होता है ठीक है या वो कुछ ऐसे medicines ले रहे होते हैं जो कि immune system को खराब करते हैं suppress करते हैं तो उनकी वज़े से या पिर females में ज्यादा तर ये menstruation के time जब उनका menstrual cycle चल रहा होता है ठीक है तो उस time हो सकता है ठीक है या पिर जो लोग बहुत ज्यादा सूरज में धूप में जो है वो गुम फिर रहोते हैं गर्मी में ठीक है तो उनको ये सारी चीज़े हो सकती है या अक्सर जो है वो बुखार की वज़े से भी हो सकता है नेक्स्ट वन इस Candidiasis Candidiasis को हम Moniliasis भी कहते हैं या पिर इसको Trush भी कहते हैं ठीक है Trush कह सकते है या Trush कह सकते है Trush सही रहेगा It is a medical condition in which a yeast shaped fungus called Candidia Candida albicans overgrow in the mouth and throat ठीक है ये जो है वो एक fungal infection होता है जो के अक्सर mouth के उपर mouth के अंदर या पिर जबान के उपर जो है वो white color के वो सारी fungus infection हो जाता है fungus grow कर जाता है ठीक है ये अक्सर throat तक भी पहुंझ जाता है और इस किसम के condition को हम कहते है Candidiasis ये आपको picture में भी नज़र आ रहा होगा बिलकुल जो white color के patches और इस तरीके का thrush आपको नज़र आता है इसको हम Candidiasis कहते है ठीक है अच्छा इसके characteristics जो होंगे वो white plague जो आपको नज़र आता है ठीक है ये होगा अच्छा जब आप इसको मतलब rub करेंगे मतलब इसको जबान को साफ करेंगे किसी कपड़े से या ब्रुष से ठीक है तो ये जब आप साफ करते हैं तो खून निकलाता है इससे ठीक है bleeding होती है तो इसके characteristics है कि हाँ ये fungal infection है कॉजिस क्या क्या हो सकते है किसी को अगर diabetes है तो उनको ये मसला हो सकता है कोई जो है वो antibiotic therapy है therapy पे है कि वो antibiotic ले रहे है या पिर वही immunosuppressant है कोई तो उनको हो सकता है ठीक है अच्छा treatment की बात करें तो इसको हम antifungal देंगे क्योंकिए fungal infection है तो antifungal drugs हम देंगे जिसमे नाइस्टेटिन और ketoconazole जो है वो दे देते हैं ठीक है जो antifungal drugs है अच्छा जी next one is angular stomatitis angular stomatitis या पिर इसको हम angular chelitis भी कहते हैं या पिर परलीश भी कहते हैं ठीक है तीनों नाम आप इसको कह सकते हो अच्छा ये जो है जो हमारे lips के corner होते हैं जो कौने होते हैं वहाँ पर inflammation हो जाते हैं और कौने अक्सर खराब हो जाते हैं इसको हम angular stomatitis कहते हैं और ये जो है इसमें आपको science symptom मिलेंगे जो characteristics मिलेंगे वो arrhythmia होगा मतलब तोड़ी बहुत bleeding होगी ठीक है वो जेगे आपको बिल्कुल red color की नज़र आएंगी फिशर्स जो वहाँ पर क्रेक से पढ़ जाते हैं ठीक है वो जेगे बिल्कुल अक्सर ऐसे पढ़ जाती है खराब हो जाती है scaling मतलब दाग दबे से और वो जो जखम के बाद जो एक मतलब वो जो cover सा आ जाता है ठीक है जखम के उपर black color का वो आ जाएगा और crust वगए आपको उस वहाँ पर नज़र आएंगे causes क्या होंगे ये ज़्यादे तर anemia की वज़े से होता है ठीक है anemia की भी बहुत सारे types है आप semester हाँ 3 में ही पढ़ेंगे लेकिन आगे पढ़ेंगे जो hematological disorder है ठीक है anemia जो है वो खून के मसले होते हैं और उसके भी बहुत सारे type होते हैं जिसमें एक होता है iron anemia deficiency ठीक है मतलब खून में iron की कमी होती है तो जिन लोगों को iron anemia deficiency होती है iron deficiency anemia होती है तो उसमें जो है वो ये मसला आपको ज्यादा मिलेगा है कि उनके ये angular stomachitis उनको होगा उनके lips के corners अक्सर वहाँ पर inflammation होती है या पिर vitamin B की deficiency होती है vitamin B के भी बहुत सारे types होते है vitamin B12 है vitamin B2 है rib of 11 folate ठीक है पिर उसमें आप ये मुक्तलब किसम के drugs भी दे सकते हों जो यहां पर लिखे हुए या पिर किसी mal nutrition या diet की वज़े से भी हो सकता है ठीक है diet में कोई मसला है अचा अब हम इन सब की ये जो तीन चार stomachitis के types हमने पढ़े इनके हम treatment कैसे करेंगे तो जाहिरी बात है सबसे पहले या तो ingular stomachitis की बात करें तो इसका हम क्या करेंगे टाइनिलोल और अब्रोफिन ये पेन कम करने के लिए देंगे ठीक है और टॉपिकल एनस्थेटिक्स जो ट्यूब वगएरा हम लगाते हैं ठीक है पेरेडिक्स, mouthwash और अन्टिबाटिक्स वगएरा भी आप दे सकते हो ठीक है अच्छा जी nursing care की हम बात करें तो nursing care जो भी हमने types पढ़ें कैसे करेंगे कि सबसे पहले तो जो mouth care है वो हम देंगे कि mouth में जो कच्रा होगा माउथ की सफाई का ख्याल लगेंगे ठीक है और healing को promote करेंगे frequency मतलब कितने दिन में कितनी दफ़ा हमने mouth care देना है patient को तो अगर तोड़ा सा कोई मसला है mild है ठीक है तो हम हर 4 गंटे बाद उसको mouth care देंगे लेकिन अगर मसला ज्यादा है severe है तो हर 2 गंटे बाद हम उसको देंगे अच्छा removal of dentures dentures लेका है if causing pen dentures हाँ dentures है dentures जो होते है ये वो dhant होते है जो patience ने लगाया होते है ठीक है अक्सर वो पूरा पूरे का पूरा जबड़ा लगा देते है या पिर वो जो steel like चीजे लगा देते है धानतों को सीधा करने की लिए तो अगर उनसे मरीज को उस टाइम तकलिफ हो रही है तो उनको निकालना पड़ेगा या फिर मतलब किसी ने किसी तरीके से उनको खत्म करना होगा ताकि मरीज का pain जो है वो कम हो soft tooth brush वगए इस्तिमाल करना है और अगर tooth brush से भी उनको pain हो रहा है ठीके तो पिर हम gauze लेते हैं वो पट्टी सी ठीके gauze पीस लेते हैं और उसको एक solution में normal saline हो गया कुछ इस तरह का साफ कोई liquid में dip करके उससे पिर mouth की सफाई करते हैं ठीके मतलब उसमें जो है mouth care हम उसके जिरिये से दे देते हैं अच्छा pain relief के लिए हम करते हैं मतलब pain को कम करते हैं जिसमें हम उसको cold drinks cold drinks पिला दे है cold drinks का मतलब यह नहीं कि आपने dew कोका कोला वगएरा पिलाई वो सारी जीज़े नहीं मतलब ठंडा पानी या ठंडे लिक्विड्स ठीक है आपने आम का जूस पिला दिया mango shake ठीक है या बनाना shake आपने पिला या ठंडा ठीक है cold drinks वगएरा वो सारी जीज़े नहीं जो हम नॉर्मली पीते हैं applying ice to the lesion ठीक है और जहां पे जखम है वहां पे आप ice वगएरा बरफ लगा सकते हैं नॉर्मली जो हम करते हैं ठीक है नमबर त्री जो है facilitating eating and drinking हमने उनके खाने और पीने का खयार लगना है कि वो अच्छा खाएं ठीक है और जो भी चीज़े जिसे के जिन चीज़ों से उनको तकलीफ है जैसे के salty खाने होते हैं या spicy काने होते हैं या बिल्कुल तुर्श काने होते हैं ठीक है तो हमने उनको वो नहीं देने उनसे रोकना है फ्लीट एंटेक ज्यादा करवाना होता है तक्रीबें पंद्रह सो मिली लीटर पर डे ठीक है soft diet देना होता है high protein और high carbon diet देना होता है दा कि उनको वो सारी चीज़े पूरी हो अच्छा इसके अलावा number four पे जो है आपने उनको alcohol, tobacco, heart और spicy food और poor hygiene इन सारी चीज़ें के आपने नुखसानात बताने है कि अगर आप ये सारी चीज़े करेंगे इनका ख्याल नहीं रखेंगे तो आगे क्या होगा उनके अजिमदार आप खुद होंगे या पिर क्या क्या मसले हो सकते हैं वो आपने बताने nursing process की बात करें तो nursing process आपको पताए कि जो 5 steps है ठीक है उसमें सबसे पहले हम assessment करेंगे assessment हम subjective और objective डेटा उसमें लेते हैं subjective जो मरीज हमें बतादा है जिसे आपने pain का पूछ लिया भूख का पूख के भूख लगती है नहीं लगती nausea vomiting होती है नहीं होती ठीक है मुँ में जो है बदबू है या नहीं है ठीक है और ये सारी चीज़े salivation ज़्यादा होती है कम होती है इसके अलावा objective डेटा जो के आप नोट करेंगे वो क्या क्या होगा mouth की सफाई ठीक है mouth का infection आप करेंगे inspection करेंगे धांतों की condition देखेंगे inflammation वगरा देखेंगे edema redness वगरा देखेंगे या पिर white patches जो अभी हमने पहले पढ़ें वो सारी चीज़े हम objective ली देखेंगे objective वो होते है जो आप मरीज में खुद नोट करते हो objective वो होता है जो मरीज आपको बताता है कि यह यह मसला है मुझे अच्छा इसके अलावा आप उनसे मतलब देखते हो कि वो कुई चीज कहा सकता है swallow कर सकता है या नहीं ठीक है और mouth अपना पूरा open कर सकता है या नहीं कर सकता ठीक है यह assessment माती है यह सारी चीज़े पिर आप करेंगे diagnose diagnose में आप जो है वो मुखतलिब किसम के oral hygiene देखेंगे कि सफाई के ख्याल लख रहे हैं oral mucos membrane देखेंगे अचा इसके अलावा जो है वो pain हम उसका देखते हैं कि inflammation की वज़े से जो है वो pain हो रहा या नहीं हो रहा पिर हम planning करते हैं planning में हमारा होता है कि हमने इसका मूँ जो है mouth साफ करना है मौइस्ट रखना है बिलकुल pink नजर आना चाहिए जब pink होगा तो normal होता है ठीक है इसके अलावा patient जो है वो अपना comfort जो है मतलब वो खुद हमें बताएं कि हाँ अब मैं बिलकुल सही हूँ मतलब ये हमारे planning में ये चीज़े शामिल होंगी अब ये हमने आगे करना है ठीक है और इसके अलावा हमने उसको पानी पिलाना है ये भी हमारे plan में शामिल होना चाहिए कि उसकी skin turgidity जो होती है मतलब skin जब आप इस तरह पकड़ते हैं पिर चोड़ते हैं तो वो अपनी जग़ा पे चली जाती है ठीक है तो वो चीज नॉर्मल होने चाहिए अचा पिर हम आतें implementation पे मतलब जो plan हमने बनाया है अब हम उसको implement करेंगे उसको उपर अमल करेंगे तो plan में हमारे antibiotics हम देंगे ठीक है जो कि डॉक्टर ने जिस तरह बताए है mouth wash provide करेंगे इसके अलावा nutrition वगएरा उसका खयाल लखेंगे पानी वगएरा देंगे और patient को बहुत सारी चीज़े teach करेंगे बताएंगे कि आपने अपनी सफाई का mouth care कैसे करना है और किस तरीके से अपना खयाल लखना है ठीक है पिर evaluation पर आते हैं evaluation में हम देखते हैं नतीज़ा कि जो हमने उसको चीज़े दी है हमें अपना state of mouth जो है वो उसको comfortable महसूस हो रहा है नहीं महसूस हो रहा है ठीक है और मरीज hydrated है या नहीं है मतलब पानी पूरा है या नहीं है ठीक है तो ये सारी चीज़ें हमारी nursing assessment में आती हैं अच्छे जी next disease is mouth cancer mouth cancer को हम oral cancer भी कहते हैं और ये आपको पता है कैंसर जो है वो किसी भी sore का बन जाना होता है ठीक है कोई extra mass जब किसी जगह पे बनता है उसको हम कहते हैं cancer ठीक है अच्छा cancer जो है वो life threatening होता है अगर आपने उसको time पे treat नहीं किया इसकी वज़े से जान भी जा सकती है और ये हमें पता है mouse cancer जो है mouth cancer sorry ये दो किसम के cells मतलब जो cells होते है squamous cells और bacal cells ठीक है तो दोनों cells में हो सकते है squamous cells जो है वो थोड़े top पे होते हैं और bacal cells बिल्कुल मतलब deeply होते हैं तो cancer या तो ऐसा होगा कि टॉप वाले area पे होगा ठीक है या पिर ऐसा होगा कि बिल्कुल deep से बिल्कुल जड़ से शुरू होगा और उपर की तरफ आएगा तो दोनों हो सकते हैं लेकिन ज्यादा तर जो है वो bacal cell carcinoma होता है squamous cell carcinoma carcinoma का मतलब होता है cancer ठीक है तो या squamous cell carcinoma होगा या पिर bacal cell carcinoma होगा लेकिन ज्यादा तर ये bacal cell carcinoma होगा मतलब बहुत डीप से शुरू होता है ये नीचे की तरफ से अच्छा इसके sites मतलब कहां कहां पे हो सकता है oral cancer lips पे हो सकता है ठीक है tongue पे हो सकता है cheeks पे हो सकता है floor of the mouth पे हो सकता है hard and soft pillar जो के हमने पढ़े वहां पे हो सकता है और sinuses sinuses जो है हमारे चार sinuses होते है ठीक है जो के एक दो माते में होते है और दो जो है नाक के आसपास होते है ठीक है sinuses यहां पे डाइग्राम नहीं है वरनना मैं आपको दिखा देता तो इन सब जगों की जो है वो sinuses में जो है भी है वो भी मात कैंसर हो सकता है ठीक है अच्छा अब कैंसर के जो शुरुआद है या कैंसर के बढ़ने का जो प्रॉसेस होता है वो किस तरह होता है जिसमें पहले होते हैं pre-malignant lesion pre-malignant अब आप word को समझेंगे तो आपको चीज़ खुद बहुत समझाएगी malignant या malignancy का मतलब होता है कैंसर जब फैलना शुरू हो जाता है ठीक है और बहुत ज़्याद तेजी के साथ बढ़ता है उसको हम कहते है malignant या malignancy ठीक है लेकिन pre का मतलब होता है पहले अब ये word है pre-malignant मतलब कैंसर तो है लेकिन अभी फैला हुआ नहीं है ठीक है अब वो एक ही जगा पे है अभी फैलना शुरू नहीं हुआ है और limited है एक खास एरिया में है इसको हम pre-malignant कहते है pre-malignant lesions मतलब कैंसर जब अभी अभी शुरुवात में है और उसकी वज़द से जो जखम वगेरा बनते हैं उसको हम pre-malignant lesions कहते हैं ठीक है जिसमें दो किसम के आपको lesions यानि दो किसम के जखम मिलेंगे ठीक है एक को हम कहते हैं leikopleakia leikocides आपने पढ़ाओगा white blood cell को कहते हैं तो इससे आपने याद रखना है leikopleakia leikopleakia में white pages आपको नज़र आएंगे ठीक है white pages नज़र आएंगे pre-cancerous lesions होता है मतलब cancer के शुरू होने से पहले अगर आपको leikopleakia नज़र आता है तो मतलब cancer शुरू होने वाला है ठीक है ये खतरनाक साहिन है अच्छा तो pre-cancerous lesions ठीक है ये आपको नज़र आएंगे मतलब जखम होंगे उसमें खासी अच्छी खासी आपको दराले सी नज़र आएंगे या white color के gray color के आपको इसी तरी के नज़र आएंगे ठीक है ये जो है ज्यादे तर आपको मतलब जबान के उपर नज़र आएंगे ठीक है और leather साब को नज़र आएगा ठीक है और rough होंगे rough मतलब ये के इसका कोई खास style नहीं होगा के ये मतलब एक खास इनका तरीका है rough होगा ये ठीक है दूसरा है eritroplakia eritroplakia में भी जखम होंगे और इसी तरह के pages होंगे लेकिन वो red color के होंगे क्योंकि eritrocytes है तो red pages आपने याद रखने है ठीक है eritrocytes red blood cell को कहते है अच्छा इनकी मतलब cancer के causes की बात करें तो वही alcohol पीने की वज़े से smoking करने की या tobacco user जैसे good का पान वगएरा चालिया काते हैं उसकी वज़े से family history में भी हो सकता है एकसर family में ये आ रहा होता है ठीक है या पिर जो लोग बहुत ज़्यादा excessively धूप में काम करते हैं ठीक है radiation के उपर ज्यादा पड़ती है जैसे x-ray जो होते है x-ray technicians जो होते है ठीक है जो x-ray वाले होते है तो वो भी radiation होते है उनको भी इस चीज़ का खदरा हो सकता है या human pipiloma virus ये एक virus होता है जब वो body के अंदर चला जाता है उसकी वज़े से भी हो सकता है immunodeficiency या किसी का immune system weak है suppressed है ठीक है या पिर कोई viral या फिर fungal infection है और उसने आपको treat मतलब आपने उसको treat नहीं किया untreated रह गया तो उसकी वज़े से भी ये mouth cancer हो सकता है ठीक है अच्छा इसके बाद जब किसी बंदे को cancer हो गया तो उसके science symptoms क्या होंगे मतलब किस तरह का feel होगा ठीक है तो उसमें swelling होगा ठीक है मतलब वो सूज जाएगी वो जगे lumps lumps भी सूजन कोई कहते है आपको extra mass नज़र आएगा ठीक है किसी जगा पे rough spots होंगे मतलब दाग दबे से नज़र आएगे erosions मतलब erosions वही जखम आप कह सकते हो ठीक है velvety white, red और speckled वही white and red patches आपको नज़र आएगे ठीक है unexplained bleeding in mouth bleeding होगी mouth में और वो भी बिला किसी वज़़ज़ आपको पत्र भी नहीं चलेगा कि यह किस वज़़ज़ से हुआ है बस bleeding हो रही होगी ठीक है unexplained numbness numbness का मतलब होता है कि आप किसी जगा पे जो है वो feel नहीं होगा आपको ठीक है अक्सर हमारी जगा अक्सर ऐसा होता है कि हम सो जाती है वहाँ पे जो है वो blood flow बंद हो जाती है तो पिर वो हमें touch करके भी feel नहीं होती तो वो unexplained numbness आपको feel नहीं होगा कि आप उसको touch करेंगे लेकर आपको touch feel नहीं होगा ठीक है loss of feeling जिसकों कहते है या pain या tenderness या सारी जीज़ आपको feel नहीं होगी persistent source on the face source मतलब इस तरह के दाग दबे जखम और swelling आपके face पे, neck पे, mouth पे इन चीज़ों पे जो है वो नज़र आएंगी और ये इस तरह की चीज़े होंगी जखम वगरा होंगी जो के दो एक दो हफते में treat नहीं होंगी अगर इससे ज़्यादा हो गया तो पिर बंदे को डरना चाहिए ठीक है अच्छा इसके अलावा difficulty achieving और solving चीज़ों को चबाने में, निगलने में ठीक है बोलने में और जो जब्डे होते उसको move करने में बंदे को तकलीफ होती है ठीक है इसके अलावा horseness, chronic, sore throat and change in wise आवाज तबदील हो रही होगी ठीक है आवाज खराब होती जा रही है और गला बार बार खराब हो रहा है ठीक है इसके अलावा ear pain कान में दर्द होगा weight loss हो रहा होगा जो दान्त होते हैं वो गिर रहे होंगे बिला किसी वज़े के without any reason ठीक है तो ये सारी चीज़े science symptom में आती है अच्छा अब आते है stages of cancer पर और ये बहुत ज्यादे important है stages of cancer अक्सर लोगों को नहीं पता होता है stages of cancer उनको यहीं पता है तीसरे stage का है four stage का है लेकिन पता नहीं होता कि ये stage है क्या तो as a medical student आपको cancer के stages पता होने चाहिए अच्छा cancer के four stages होता है stage one जो होता है वो बहुत ही low stage होता है मतलब उसमें अगर आपने cancer को बकल लिया तो बिल्बल आप उसको असानी के सार्ट ट्रीट कर सकते हो और उसमें आपको surgery वगेरे के भी जरूरत नहीं पड़ेगी medicine के जरीए ही आप उसको treat कर सकते हो ठीक है मतलब उसमें कोई lymph nodes शामिल नहीं होंगे मतलब lymph nodes हमारी body में पूरे है ठीक है तो जब cancer होता है तो उसमें lymph nodes सबसे पहले affected हो जाते है तो जो stage 1 का cancer होगा उसमें कोई भी lymph node affected नहीं होगा no metastasis metastasis का मतलब होगा divide होना cancer के cell बहुत तेजी से divide होते है ठीक है लेकिन stage 1 के cancer के जो cells होंगे वो divide अभी शुरू नहीं होए ठीक है मतलब तेजी से divide नहीं होए इसके अरावा जो tumor होगा ठीक है उसका size different होता है लेकिन stage 1 का जो tumor है वो तकरीबन 2 cm से उसका size कम होगा ठीक है ये जो points है आपने याद रखने है stage 1 के अवाले से पिर stage 2 है तो stage 2 में भी कोई lymph node शामिल नहीं होगे metastasis भी नहीं होगी ठीक है अब जो lymph node है वो तोड़े बहुत इसमें आ जाएंगे मतलब आपको feel होंगे के nodes तोड़े बहुत swell हो चुके है ठीक है बढ़ चुके है और metastasis यानि division भी तोड़ी बहुत start हो चुकी और tumor का जो size है वो 4 cm से बढ़ जाएगा ठीक है अब वो पहलेगा ठीक है और stage 4 जो है वो पूरे neck में जाके फैल जाता है और अक्सर लोग कहते हैं कि stage 4 पे अगर cancer पहुंच गया है तो मतलब खतरनाक situation है ठीक है तो ये खतरनाक stage होता है और इसमें जो है वो tumor होगा ठीक है वो काफी बढ़ चुका होता है तक्रीबन 6 cm तक यानि 2 इंच तक जा चुका होता है काफी बढ़ा हो चुका होता है ठीक है तो इसको हम mouth cancer कहते हैं और इसके 4 stages जो कि आपने याद रखने किस stage में क्या होता है ये आपको बहुत ज़्यादा detail के साथ और मतलब रटा हुआ होना चाहिए ठीक है most important अच्छा जी इसके अलावा diagnose है diagnose में मतलब आपको कैसे पता चलेगा x-ray करेंगे तो x-ray में हमें जब chest x-ray करेंगे तो उसमें हमें पता चलेगा कि ये जो cancer cell है ये नीचे spread हो चुके है chest, lung वगरे में या नहीं ठीक है city scan करेंगे उससे भी हमें पता चलता है के tumor कहां कहां पे है PET PET जो है ये भी एक किसम का scan होता है जिसमें भी हमें वो पता चल जाता है cancer के cells के फेलने का ठीक है इसके अलावा MRI वगरा करते हैं और इंडोस्कोपी करते हैं इंडोस्कोपी मतलब अंदर camera डाल के देखते हैं computer पे जैसे हम ultrasound करते हैं लेकिन ultrasound में भी camera नहीं डालते है इंजियोग्राफी वगरा जो करते हैं हार्ट की उसमें तो इसी तरह की से जो है वो endoscopy करते हैं इंडोस्कोपी भी हमें पते चल जाता है treatment की बात करें तो treatment जो है वो stage पे location पे और patient के general health पे depend करते हैं कि patient कितना और healthy है ठीक है और किस तरीके से वो क्या prefer कर रहा है मतलब patient क्या चा रहा है तो इस हिसाब से पिर हम treatment कर देते हैं अच्छा treatment जो है उस बहुत सारे तरीके होते हैं जिसमें radiation therapy होती है मतलब raise के जरिये उस tumor को मार देते हैं ठीक है या कीमो तेरिफी मतलब medicine वगरे दे देते हैं या surgery करते हैं टूमर को काट के पहिंख देते हैं तो ये मختلف किसम के treatment होते हैं जब treatment हो जाती है पिर हम आते हैं nursing intervention पे पिर हम उसके oral hygiene का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं माउथ को dry रखते हैं इसके अलावा nutrition का उसका ख्याल रखते हैं और facilitating communication उसको चुँके mouth cancer हो चुका होता है ठीक है और mouth का shape तोड़ा से disturb हो चुका होता है वो बात नहीं किर पाता है तो हम पिर हम उसको बातों की तरफ यहने communication की तरफ लेके आते हैं अच्छा nursing diagnosis की बात करें तो risk for ineffective airway clearance ठीक है क्योंके cancer की वज़ा से जो है वो शायद सांस लेने मुसको मुश्किल होगी क्योंके वो टूमर जब बढ़ेगा तो airway को block कर सकता है imbalance nutrition ठीक है less than body requirements उसकी वज़े से भी जो है वो हो सकता है कि nutrition सही नहीं है impaired verbal communication आपको जो है वो बात सही से नहीं किर पाएगा ठीक है और वो जो है आप उसकी बात आपको समझनी आएगी फिर आप उसको बताओगे कि सर्जिरी के बाद जब आप बात करना चाहेंगे तो आप क्या क्या किस इशारे से या क्या का बोलेंगे ठीक है disturbed body image और उसके body का जो image होगा मतलब चुनके cancer हो चुका होता है वो यहाँ पर एंड करते हैं इन्शालला हम part two जो है वो salivary gland disorder से start करेंगे और आगे हम इन्शालला next part में पढ़ेंगे so that's all for today thank you for watching take care bye bye